देखिए, जब हमारे चैनल पर SUBSCRIBER नहीं बढ़ते हैं तो हमारा दिमाग घूमता है और हम सोचते हैं कि यार किसी दूसरे के चैनल के SUBSCRIBER हमारे चैनल पर आ जाएं, उसके एक लाख SUBSCRIBER हैं, एक लाख हमारे हो जाएं, वही SUBSCRIBER हम कॉपी कर लें, कोई ऐसा तरीका मिल जाता। लेकिन ये चीज़ आप सोचते ही हो, आपको कोई तरीका मिलता ही नहीं है। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको तरीका भी बताऊंगा कैसे आप इनडायरेक्टली तरीके से आप इनके SUBSCRIBER को अपने चैनल पर ले सकते हो। लेकिन कुछ लोग मेरी इस बात पर यकीन नहीं करेंगे तो वो लोग इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हो, क्योंकि मेरी शक्ल वैसे भी अच्छी नहीं है। अगर आप नहीं देखना चाहते हो तो छोड़ के जा सकते हो, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और जो लोग अपने चैनल पर रियली में SUBSCRIBER बढ़ाना चाहते हैं, अपने चैनल के लिए सीरियस हैं, तो यार वो लोग इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप अपने चैनल पर बहुत ही तेजी से SUBSCRIBER को इंक्रीज कर पाओगे। क्योंकि इस वीडियो में एक नहीं चार ऐसे तरीके बताने वाले हैं जिन चार तरीकों से आप अपने चैनल पर SUBSCRIBER को बहुत ही तेजी से इंक्रीज कर सकते हो। तो चलिए फिर आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। हर कोई यूट्यूबर होता है जिसकी कैटेगरी में कोई बड़े यूट्यूबर होते हैं, तो उनकी नज़र में उनका चैनल रहता है कि यार इनके इतने अच्छे व्यूज़ आते हैं, इनके इतने अच्छे SUBSCRIBER बढ़ते हैं, हमारे नहीं बढ़ रहे हैं। कोई ऐसा ट्रिक मिल जाए, कोई ऐसा तरीका मिल जाए कि हम इनके SUBSCRIBER को अपने चैनल पर कॉपी कर लें। लेकिन ऐसा आप लोग सोच ही लेते हो, कर नहीं पाते, क्योंकि आपके पास कोई ऐसा तरीका या फिर कोई ऐसा सीक्रेट नहीं है जिससे आप जो है ऐसा काम कर पाओ कि दूसरे के SUBSCRIBER को अपने चैनल पर ले पाओ। देखिए यार, सबसे पहले तो आपको बता दूं कि अगर ये चीज़ डायरेक्ट पॉसिबल होती, इनडायरेक्ट पॉसिबल है, लेकिन अगर ये चीज़ डायरेक्ट पॉसिबल होती कि किसी बटन को दबाकर या किसी चीज़ से कॉपी करके आप अपने चैनल पर उन SUBSCRIBER को ले सकते हो, तो यार एक नहीं, ऐसे यूट्यूब पर सभी चैनल ऐसा ही करते। किसी के चैनल पर सौ SUBSCRIBER नहीं होते, फिर सब पे वन मिलियन से ऊपर होते, सौ मिलियन से ऊपर होते, क्योंकि यार सब एक दूसरे कॉपी कर लेते। लेकिन कुछ इनडायरेक्टली तरीके हैं जिनसे क्या है कि आप अपने चैनल पर दूसरों के SUBSCRIBER को लेके आ सकते हो। मैं इस वीडियो में प्रूफ भी दिखाऊंगा कि मैं किस तरीके से दूसरे के SUBSCRIBER को अपने चैनल पर लेके आया हूं। अभी फिलहाल में दो चैनल रॉकेट बने हुए हैं, nitya k support और tech champion support. Nitya k support और tech champion support channel पर जो सब्सक्राइबर्स हैं उनमें से काफ़ी ज़्यादा ऑडियंस हमारी वीडियो को भी देखती है। हमारे चैनल पर जितनी ऑडियंस है उनमें से काफ़ी ऑडियंस उन लोगों की वीडियो भी देखती है। अब देखिए ऐसे में होता क्या है कि अगर हमें इनके चैनल की ऑडियंस को अपने चैनल पर लाना है तो हमें कुछ चार पांच तरीके अपनाने पड़ेंगे। सबसे पहला तरीका क्या है कि आप इनके चैनल की इनकी वीडियो को पूरा देखिए। जब इनकी वीडियो को आप पूरा देखेंगे तो आपको क्या है, इनकी वीडियो के नीचे बहुत सारे कमेंट्स मिलेंगे। आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ। आपको क्या करना है, कुछ ऐसे कमेंट भी मिलेंगे जिनका रिप्लाई ये लोग नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इन लोगों के पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ जाते हैं, क्योंकि बड़ा चैनल है, बड़े ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, तो इतने ज़्यादा क्वेश्चन आ जाते हैं। तो अगर आपके पास उनके क्वेश्चन का आंसर है तो आप उनके क्वेश्चन का आंसर कीजिए। अगर आपने वहाँ पर आंसर किया और आपका आंसर उन्हें पसंद आया तो क्या होगा कि वो आपके चैनल को विजिट जरूर करेंगे। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक स्क्रीनशॉट भी शेयर कर रहा हूँ। nitya k support चैनल पे एक भाई ने कमेंट किया कि भाई मेरा फर्स्ट पेमेंट चल गया है, मतलब रिलीज हो गया है, लेकिन अभी तक मेरे बैंक अकाउंट तक नहीं पहुंचा है।
कैसे मिलेगा, क्या करना पड़ेगा। तो क्या है कि मेरे को इसका एक्सपीरियंस है, क्योंकि मेरा फर्स्ट पेमेंट जब आया था तो मेरे को 45 दिन से भी ज़्यादा लगा था मेरे फर्स्ट पेमेंट को रिसीव करने के लिए। उस समय मैंने बहुत बड़े बड़े क्रिएटर से मदद मांगी थी, लेकिन किसी भी क्रिएटर ने मेरी मदद नहीं की थी। मैंने इंस्टाग्राम स्टोरी में सबको टैग किया था, कितने भी बड़े यूट्यूबर हों सबको टैग कर लिया, किसी से भी कोई रिप्लाई ही नहीं मिला था। उसके बाद मैंने खुद यूट्यूब टीम से बात की थी, मुझे चैट ऑप्शन मिल गया है यूट्यूब का, वहाँ से मैंने बात की, उसके बाद सॉल्यूशन निकलवाया, सारा कुछ किया, जैसा उन्होंने बताया वैसा किया, तब जाके मुझे 45 दिन के बाद मेरी फर्स्ट पेमेंट मिली। तो मेरे को इसका आइडिया है कैसे मिलेगा, क्या क्या करना पड़ता है। तो इस चीज़ का मैंने उन्हें रिप्लाई किया। nitya k support चैनल पे जब मैं वीडियो देख रहा था तो वहाँ पर उस वीडियो के नीचे जैसे ही कमेंट आया, मैंने उस कमेंट का एक घंटे बाद देखा कि किसी ने रिप्लाई नहीं किया है। तो यार मैंने उसका जस्ट रिप्लाई किया कि इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो। अब क्या होगा कि इस कमेंट का रिप्लाई जैसे ही वो लोग देखेंगे और वो लोग हमारे सीधे चैनल पर जाएंगे और हमारी वीडियो को देखेंगे। अगर वो उनका पेमेंट हमारी वीडियो को देखने से निकल गया, अगर मेरी वीडियो उन्हें पसंद आई, मेरा कंटेंट पसंद आया, मेरा बताने का तरीका उन्हें पसंद आया, तो वो मेरी अगली वीडियो देखेंगे, अगली देखेंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। इस तरीके से क्या होता है कि दूसरे की ऑडियंस को हम अपने चैनल पर लेके आ रहे हैं। मेरी समझिए बात को, ये इनडायरेक्टली तरीके होते हैं। दूसरा तरीका क्या है कि आप दूसरे के चैनल को मेंशन कर सकते हो और उनसे रिलेट करती हुई कुछ वीडियो को बना सकते हो। जैसे कि पिछली बार देखोगे कि मैंने nitya k support चैनल पर एक वीडियो को बनाया था, वो वीडियो काफ़ी अच्छा चल गया, विदाउट शेयर किए, विदाउट कुछ किए, मतलब ऑटोमेटिक वो वीडियो यूट्यूब के रिकमेंडेशन में जा रहा है। तो ऐसे में क्या है कि वहाँ से मुझे काफ़ी अच्छे SUBSCRIBER मिल रहे हैं, जो nitya k support चैनल पर सब्सक्राइबर्स हैं उनमें से SUBSCRIBER मेरी वीडियो को देखने के लिए आ रहे हैं। और जब आ रहे हैं तो मेरी एक नहीं दो वीडियो देखेंगे, तीन देखेंगे, उसके बाद मान लो 100 लोग आए तो 100 में से 10 लोग तो सब्सक्राइब कर ही लेंगे। तो इससे क्या हुआ कि nitya k support चैनल से कुछ SUBSCRIBER ऐसे भी हमें मिल गए। अब देखिए, आप इनमें ऐसा नहीं है कि इनके आप कंटेंट को चोरी करके वीडियो बनाओगे, ऐसा नहीं करना आपको। आपको क्या करना है, इनके बिहाइंड द सीन दिखाना है, इनका सेटअप टूर दिखा सकते हो आप, इनके यहाँ जा सकते हो, इनसे मिलने जा सकते हो, इनके साथ वीडियो बना सकते हो। बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जो लोग इस तरीके से व्यूज और SUBSCRIBER को अपने इंक्रीज कर रहे हैं। तो तीसरा तरीका है कि अगर हम इन यूट्यूबर से कॉन्टैक्ट कर लेते हैं, मतलब कोई भी तरीके से इंस्टाग्राम के जरिए या फिर मोबाइल नंबर के जरिए अगर हम कॉन्टैक्ट कर लेते हैं, तो ऐसे में क्या होता है कि हम इनसे कोलेबरेशन कर सकते हैं। यूट्यूब भी कहता है कि अगर आप कोलेबोरेशन करोगे तो क्या होगा कि आपकी ऑडियंस उन्हें जानेगी, उनकी ऑडियंस आपको जानेगी और एक दूसरे की ऑडियंस इधर उधर ट्रांसफर होती है, जिससे क्या है कि दोनों लोगों के व्यूज़ बढ़ते हैं। व्यूज़ बढ़ेंगे तो डेफिनेटली SUBSCRIBER भी बढ़ेंगे। तो आप अगर इनसे कांटेक्ट कर पाते हो, इनसे ही नहीं, आप अपनी कैटेगरी के या फिर किसी और यूट्यूबर के, मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए दो चैनल यहाँ पर दिखा रहा था, आप कोई भी चैनल के बता रहा हूँ मैं, किसी भी चैनल का आप ट्राई कर सकते हो, उनसे कोलेबोरेशन करोगे तो क्या है कि आपको वहाँ से SUBSCRIBER और व्यूज़ मिलेंगे।
चौथा तरीका जो सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट तरीका है, देखिए आप क्या करोगे कि इनके सोशल मीडिया हैंडल पर जाओगे, जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया या फिर इनका ट्विटर अकाउंट हो गया, तो यहाँ पर इनके जो फॉलोअर्स मिलेंगे वो वही होंगे जो इनके सब्सक्राइबर्स हैं, मतलब जो इनकी वीडियो को देखते हैं। तो आपको उनको भी मतलब जो है मैसेज करना है, दिन में 30-40 लोगों को मैसेज कर सकते हो, वहाँ से भी आपको 5 6 10 सब्सक्राइबर डेली के मिलते रहेंगे, क्योंकि आपकी वीडियो उन्हीं कैटेगरी से रिलेट करती है। कुछ ऐसा मैसेज बनाइए काफ़ी टाइम सोचकर कि यार लोग उस मैसेज को देखते ही अट्रैक्ट होकर उस पर क्लिक करें और आपकी एक वीडियो को ज़रूर देख लें। अगर उन्होंने आपकी एक वीडियो देख ली और आप उसी तरह की वीडियो बनाते हो जैसी वो लोग चाहते हैं, तो क्या है कि वहाँ से क्या होगा, काफ़ी सारी ऑडियंस आपके चैनल पर आएगी। सो आज की वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आगे भी मिलते रहते हैं। और प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं कि आप अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं, जिससे हम आपको एक नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेके आ सकें।